आज का जो वीडियो है उसकी है खास बात ना हम दाल को भिगाएंगे ना हम दाल को पीसेंगे आज हम बना रहे सूजी के दही बड़े जो कि सुपर सॉफ्ट इंस्टेंट दही बड़ा बन कर तयार हो जाएगा और आप उसका रिजर्व देखेंगे और दही भी कैसे हलवाई हलवाई लोग टोंड दही जो होती है सेपरेटा दही से भी इतनी अच्छी अच्छी चाट बना लेते हैं तो पूरा वीडियो देखिए आपको बहुत मजाएगा तो अब सबसे पहले यह जो दही है बन लीटर मिल्क से मैंने दही बनाया हुआ है तो इसमें हलवाई लोग यह लोग जो बनाते हैं न दही बहुत बढ़िया सा मीठा दही जबकि उनका दही गाड़ा भी नहीं होता सेपरेटा दही होता है लेकिन फिर भी वो बहुत ही बढ़िया बनाते हैं तो इसी ट्रिक से बनाते हैं तो हम लोग क्या कर रहे हैं एक लीटर दूद में मैंने करी करीब करीब 200 ग्राम चीनी डाल दिये और चीनी डालके बस इस तरीके से मिक्स करना है जिससे चीनी जो है अपने आप इसमें घुल जाएगी और फिर मैं एक ट्रिक बताऊंगे जिससे दही और अच्छा टेस्टी लगेगा और फिर हमें इसका सीक्रेट बता चलेगा कि ना तो हम किसी दाल को धोएंगे विगा कि रखेंगे पीसेंगे तो हम ऐसे कौन से दही बड़े बनाने वाले जो इंस्टेंट फटा फट मन करें और दही बड़ा बना लें तो हमने लिया है वन कप बारिक सूजी मोटी भी होगी तो चलेगी इसमें चल जाएगी और इसमे दालूगी मैं बहुत थोड़ा सा नमक करी वन फोर टी स्पूंग इस सूजी को हम मिक्स करेंगे लेकिन पानी धीरे धीरे डालेंगे अभी इसकी कंसिस्टेंसी ठीक लग रहे है तो अभी मैं इसे ढखके करीब आदे खंटे के लिए रख देती हूँ कम से कम 20 मिट तो रखें अगर आदा खंटा रखतें तो बहुत बढ़िया इसमें अभी कुछ न डाले और फिर हम मिलेंगे आदे खंटे बाद और फिर जर्वत पड़ेगी तो मुझे थोड़ा पानी डालना पड़ेगा अब हम इस सूजी को चेक करते हैं सूजी का मिश्णर काफी थिक हो गया है अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे अध्रा और हरी मिर्च बारी कटा हुआ है इससे टेस्ट बहुत अच्छा आया थोड़ा सा डालेंगे हम जीरा इसे मिक्स करेंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी जो हमने बचाया हुआ था, 1 एर्थ, 1 फोर्थ का भी आधा, 1 एर्थ टीस्पून डालेंगे, मीठा सोडा, बेकिंग सोडा जिसको बोलते हैं, अब इसे मिक्स करेंगे, अब क्योंकि मैं इसे फ्राइ भी नहीं करूंगी, तो इसलिए मैं बहुत ज़ादा पतला बैटल नहीं बनाना चाहिए, बस मुझे ऐसा ही जाहिए, अब आपके पास अगर अप्पे मोल्ड है, तो आप उसमें बनाईए, डीप फ्राइ भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, पर आपका भी मन मेरी तरह नहीं है, डीप फ्राइ करने का, तो इसमें थोड़ा सा करीब दो टेबल स्पून के आसपास, यहां पर लीजे पानी और जब भी आपको दही बड़ा डालना है, तो अगर हाथ से डाल रहे हैं, तो हाथ गीला कीजिए, अगर चम्मच से डाल रहे हैं, चम्मच भी गीला लीजिए, अब यह देखे, मैं डालने चाह रही हूं, तो मैंने इस चम्मच को गीला किया, और इस चम्मच को इस तरीके से पखा, जिस साइज का आपको दही बड़ा चाहिए, यह देखे, बीच में मैं स्पून से इसके अंदर थोड़ी सी किश्मिश और चिरोंजी डाल रहे हूं, और फ्लेम आपकी मीडियम रहेगी, बहुत ज्यादा फुल भी नहीं, और बहुत ज्यादा स्लो भी नहीं, और चाहे तो आप यह फिलिंग ना डाले, अब इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा बेटर डाल दीजे, जिसे यह कवर हो जाए, अब यह मुझे फिलिंग डालते हुए कुछ टाइम हो गया, तो यह अपन नहीं पके तो आप इसको ऊपर से कवर भी कर सकते हैं, अच्छा एक चीज और मैं आपको बताऊं, यहाँ पर थोड़ा सा यह ओल जो है ऐसे डाल दीजे, तो ऊपर की साइड से भी पत जाएगा, और बहुत ही केरफुली इसे पलट दीजे, अब आप चाहिए तो इसे ढख दीजे, और यह स्टीम में बहुत ही अच्छे से मीडियम फ्लेम पर पक जाएगा तो उसी तरफ से भी, जब तक दही बड़े पक रहे हैं, तब तक हम दही बड़े का पानी बना लेते हैं, जिसमें हम यह दही बड़े को लिप करेंगे, पा अब इन्हें चेक कर लेते हैं, दोनों तरफ से बहुत ही बड़े सिख चुके हैं, साइडों से भी सिख गए हैं, इन दही बड़े को हम निकाल लेते हैं, अब यह देखे, यही ओल है हमारे पास, इसी को हम अप्पे मोल में पर टाल गए हैं, इसको हम ढख देते हैं, लो टू मीडियम रखेंगे फ्लिंग, इस पानी में हमें इन दही बड़े को डालते जाना है, इसको अब चेक कर लेते हैं, यह इस तरीके से राउंड शेप में बनेगा, नीचे से भी, अब हम इने चेक कर लेते हैं, यह देखिए, दुनों साइट से पक चुके हैं, बहुत ही बड़िया और हमने लो टू मीडियम रखा है इसकी फ्लेम, तो उसे काफी बड़िया हर तरब से सिख चुके हैं, बहुत ही स्पॉंजी, गोल-गोल दही बड़े बनकर त्यार होएं, अपे मोल्ड ना हो तो थोड़ा सा शेप में फर्क आ जाएगा, और अगर अपा मोल्ड है, तो यह बहुत ही बड़िया गोल-गोल बन जाएंगे, देखाना आपने बहुत ही कम ओईल में, हमने कोई पहले आप इसे भिगो के रखें, जैसे अभी मुझे कुछ चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, तो आप इसको कवर करके फ्रिज में रखें, जैसे आपको कल भी बनाने है, तो आप बना सकते हो, सिर्फ पानी को हल्का सा गरम कर दीजिए, हींग और पानी डाल कर उसे थोड़ा 10 मिट इसे रख देंगे, तो उतना ही सॉफ्ट मिलेंगे, तो कोई टेंशन नहीं, अभी हम 3-4 पीस ये भी डाल देते हैं इस पानी में, अब हम इस दही में, जो हमने चीनी डाल रखी थी, वो पूरी घुल चुकी है, अब इस दही को एक पतली कपड़े में आप छान फिर आप इसका रिजल्ट देखेंगे, या एक छनी होती है, जो बहुत पतली हो, उससे भी आप छान सकते हैं, अब देखिए, इस कपड़े को आप लीजे, अब पूरे दही को इस तरीके से स्क्वीज कर देजे, अब ये दही देखिए, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बहुत मीठा सा दही है, जैसे साउथ इंडियन दही बढ़े बनते हैं, दहली में भी दही बढ़े मिलते हैं, जिसमें बले मीठी चटनी न डले, लेकिन दही उनकी बढ़ी मीठी होती है, तो इस तरीके से ये चाट वाले भी इस तरीकी का दही बनाते हैं, अब ये बहुत बना रहे हैं, तो 4 माने लॉंग ले लिए हैं, 4-5 तीजपून अजवाइन लिया है, 1 तीजपून सौंफ, 2 तीजपून जीरा, यह हम थोड़ा सा सेक लेते हैं, 10-12 पीस हम काली मिर्च के भी डाल देते हैं, यह हमने सेक लिये हैं, यह हम धंडा कर लेते हैं, अब इसमें डा कीज़वें, आप यहां देखे, हम यहां पर सर्फ कर रहे हैं, मसाला भी त्यार है, दही भी त्यार है, आप इस साइस को देख लीज़े, इसको और इसको, बहुत बड़ा, धही बड़ा हो गया, देखिए, कितना फूल गया है, तो बहुत ही बढ़िया है, कही बार हमारा म बन नहीं होता दाल को पीछना करना बहुत ही ईजी तरीके से दही बड़े भी बन सकते हैं अब हमें दोनों टाइप के में बता रही हूं थोड़ा शेप काई फरक आएगा यह देखें यह भी काफी बड़े-बड़े हो गए हैं आप इने छोटे भी बना सकते थे अब हम इसके उपर डाल रहे हैं दही यह देखें इसके उपर भी दही हमारे पास है मीठी चटनी इसकी रेसिपी भी मैंने कई बार डाली है आप चेक कर सकते हैं लेंक हम डाल देंगे अगर आपके पास भी हरी चटनी भी है थोड़ी सी हरी चटनी भी डाल सकते हैं वापिस थोड़ी सी दही और यह जो सबसे ज़्यादा स्वात बढ़ाने वाला है मसाला दही बड़ी का मसाला चाहे तो आप इसके मसाले को भी काफी सारा बना के एक छोटे से एर टाइट जार में रख दीजे तो कई बार हम लोग दही बड़ा रायता बनाते रहते हैं तो उसमें बहुत अच्छे से यूज होगा इसमें टेस्ट राएगा और अच्छे से फ्लेवर आएंगे और दही में आप चाहें तो अगर आप थोड़ा नमक जादा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा काला नमक या सादा नमक दही में भी आड़ कर सकते हैं और ये दही इतना अच्छा मीठा है कि हम बिलकुल कह नहीं सकते हैं कि हमने आज सेपरेटा दही से ये बनाया है टोन मिल्क दही से यह दही बनाया है तो दही बड़ा बनकर तयार हुआ है बिल्कुल भी हमने कोई महनत नहीं की है तो यह आपको कैसा लगा इसे जरूर बताईए यदि आपको मेरा वीडियो पसंद है तो लाइक करें ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अब मैं एक चीज और बताऊँ यह दही बड़ा आपको काट के दिखाती हूँ कि यह कितना सुपर सॉफ्ट बनाया है यह देखें यह देखें दही बड़ा कितना सुपर सॉफ्ट है खाने वाले बिलकुल पहचान नहीं पाएगा कि यह हमने अभी इंस्टेंट दही बड़े बनाया है आप इसको भी दिखें और इसको भी दिखें बहुत ही सॉपर सॉफ्ट सरफ शेप का फर्क है लेकिन दही बड़ा खाने में वही टेस्ट है